Durga Puja Dashami की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। बड़ों को मेरा प्रणाम और बच्चों को बहुत ज़्यादा प्यार। Durga Puja दशमी है तो मुँह मीठा करना बनता है, इसीलिए आज की इस video में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बंगाल की एक बहुत ही फेमस और नोन sweet dish जो कि है sitabhog. Sitabhog बनाने के लिए हमें पहले ही ले लेना है एक लीटर दूध, विनेगर या लेमन जूस मिलाते हुए हमें उसको छाना बना लेना है। अभी उस छाने से अच्छी तरीके से जितना भी पानी है हमें स्क्वीज़ करके निकाल देना है। एक स्पून की मदद से अच्छे से हम पूरा पानी निकाल देंगे। इस रेसिपी की ingredients लिस्ट और क्वांटिटी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी इंग्लिश में, आप लोग उधर से जाके सर्च कर सकते हो। अभी नॉर्मल प्लेन वाटर हमें मिला लेना है पानी और अच्छे से स्क्वीज़ करके सारा पानी जितना भी है निकाल देना है। उससे क्या होगा, जो भी विनीगर या लेमन जूस हम ऐड किए हैं छाने में, उसका जो खटास है वो निकल जाएगा। अभी हमें क्या करना है, एक किचन क्लॉथ ले लेना है, उसमें छाना को दे देना है और अच्छी तरह से स्क्वीज़ करके अभी भी जितना पानी है वो निकाल देना है। इनमें आप देखिएगा बहुत ज़्यादा पानी निकलेगा। एकदम अच्छी तरीके से पूरा पानी हमें निकाल देना है। जितना अच्छी तरीके से पानी निकल जाएगा आगे की प्रोसेसिंग में उतना ही हेल्प होगा। देखिए हो गया है। अभी हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। स्टेप बाय स्टेप अच्छे से मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। घर में ट्राई करने के लिए video बिना स्किप किए पूरा रेसिपी को देखिए, एंजॉय कीजिए। अभी इस छाने से एक चौथाई पोर्शन हम निकाल लेंगे एक अलग बोल में और जिसकी यूज़ हम बाद में करेंगे। देखिए मैंने निकाल लिया। अब जितना भी छाना रह गया है, रसगुल्ला बनाने के लिए जिस तरीके से हमें मसलना पड़ता है उसी तरीके से हमें अच्छे से पाँच से छः मिनट तक कंटिन्यूअसली मसल लेना है। एक अच्छा सा सॉफ्ट क्रीमी डो जब बन जाएगा तब तक हमें मसल लेना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं मेरी फेसबुक और ट्विटर की लिंक शेयर कर दूंगी, आप लोग चाहो तो मुझे फॉलो कर सकते हो और मेरी यूट्यूब चैनल की लिंक भी मैं शेयर कर दूंगी, आप लोग चाहो तो मुझे मेरी इस लिंक को किसी के साथ भी शेयर कर सकते हो। थोड़ा सा टाइम लेके अच्छी तरीके से मसल लेना है।
video जब चल रहा होगा, वीडियो स्क्रीन पे नीचे आपको मेरी चैनल की नाम दिखाई दिया जाएगा। उस नाम पे क्लिक करके आप मेरी अब तक की अपलोड की हुई सारी वीडियोस को एंजॉय कर सकते हो। देखिए, इस तरीके की क्रीमी जब एक टेक्सचर आ जाएगा तब हम आगे की प्रोसेसिंग करेंगे। अब इस स्टेज पे हम ऐड करेंगे हाफ बड़ी चम्मच के करीब राइस फ्लावर, यानी कि चावल की आटा, हाफ बड़ी चम्मच। एक लीटर दूध के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी हाफ बड़ी चम्मच चावल की आटा। थोड़ा थोड़ा करके हम मिलाएंगे और अच्छे से एक पूड़ी या लूची बनाने के लिए जैसे एक डो बना लेना पड़ता है, उस तरीके से हमें एक डो बना लेना है। अच्छी तरीके से थोड़ा टाइम लेके कर लेंगे। देखिए ऑलमोस्ट हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, इस डो को एक बोल में रख देंगे और एक भीगा कपड़े से उसको थोड़ा सा कवर कर देंगे और सेट होने के लिए छोड़ देंगे 10 मिनट के लिए। पिछले कुछ दिनों से मैं Durga पूजा रिलेटेड षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नवमी थाली शेयर कर चुकी हूँ। आप लोग अगर उस वीडियो को अभी तक नहीं देखे हो तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे लिंक दे दूँगी, अब उधर से जाके सर्च कर सकते हो। अभी जो एक चौथाई पोर्शन हम अलग करके रख लिए थे उसको भी अच्छी तरीके से हमें मसल लेना है और अगेन एक सॉफ्ट डो बना लेना है। Navami related sorry Navratri related veg recipe, फलहारी recipes मैं बहुत सारी शेयर कर चुकी हूँ। आप लोग प्लीज़ मेरी चैनल पे जाके वो सारी वीडियोस को एंजॉय कर लीजिए। देखिए एक सॉफ्ट डो बन चुका है। अभी हम इसमें क्या करेंगे, हाफ छोटी चम्मच के करीब मैदा मिलाएंगे। बहुत ही कम मैदा मिला के थोड़ा सा और मसल के इस तरीके से एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। अब इस डो से हमें छोटा-छोटा पोर्शन लेना है और एकदम क्रैक फ्री छोटा-छोटा बॉल बना लेना है। एकदम भी क्रैक नहीं रहना चाहिए। अगर बॉल के ऊपर थोड़ा सा भी क्रैक रह जाएगा, जब हम कुक करेंगे तब फट जाएगा। अच्छे से एकदम प्लेन स्मूथ छोटा-छोटा बॉल बना लेना है हमें।
मैं हर रोज़ आती हूँ एक नई वीडियोस के साथ, एक नई रेसिपीज़ के साथ। प्लीज़ कनेक्टेड रहिए, देखते रहिए मेरी रेसिपीज़ को और एंजॉय करते रहिए। अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और comment box में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लग रहा है। आप लोगों का एक भी कमेंट अगर मुझे आता है तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा सपोर्टिव लगता है। चलिए हो गया है। अभी हम शुगर सिरप की तैयारी कर लेते हैं, जिसके लिए कढ़ाई चढ़ा दिया है गैस पे और ले लिया हाफ़ कप के करीब शक्कर और दे दिया हाफ़ कप के करीब पानी। अभी हमें पाँच मिनट तक लो हीट में कुक कर लेना होगा। शुगर जब अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तब हम ऐड करेंगे एक इलायची और दो तीन लौंग। अच्छे से लो हीट में पाँच मिनट तक कुक कर लेंगे। शुगर सिरप रेडी हो जाएगा। इसको हम साइड पे रख देंगे ठंडा होने के लिए। बहुत ज़्यादा ठंडा की ज़रूरत हमें नहीं है, थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब तक हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई चढ़ा देंगे और उसमें दे देंगे हाफ कप के करीब तेल। वाइट ऑयल इधर मैंने ले लिया है और जिसमें दे दिया है एक बड़ी चम्मच के करीब घी। जब ऑयल और घी गर्म हो जाएगा तब हम जो डो बना के रखे थे राइस फ्लावर वाला, वो डो थोड़ा थोड़ा पोर्शन करके लेंगे और ग्रेटर की मदद से इस तरीके से ग्रेट कर देंगे ऑयल के ऊपर। ग्रेट करने के बाद 30 से 40 सेकेंड के लिए हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे क्योंकि राइस फ्लावर दिया गया है, बहुत ज़्यादा फ्राई करने से एकदम टूट जाएगा। 30 से 40 सेकेंड के लिए फ्राई करने के बाद उठा के तुरंत ही हम शिफ्ट कर देंगे शुगर सिरप में। इस टाइम पे आपकी गैस की जो हीट है वो मीडियम हीट में होना चाहिए, बहुत ज़्यादा हीट नहीं देना होगा। बस थोड़ा सा फ्राई करने के बाद ही तुरंत निकाल के हम डाल देंगे शुगर सिरप पे। शुगर सिरप में हम डिप होने देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, फिर हम उधर से निकाल लेंगे। तो चलिए इस तरीके से बैचेस में पूरी जो डो है उसको फ्राई कर लेते हैं। अगर आप नहीं हो मेरी चैनल पे, पहली बार विज़िट कर रहे हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो मेरे चैनल को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में लगे हुए बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा।
आशा करती हूँ रेसिपी आप लोगों को पसंद आएगा और आप लोग घर में ज़रूर ट्राई करोगे। अगर घर में ट्राई कर रहे हो तो मुझे ज़रूर बताना। हो गया है, अभी हम क्या करेंगे, शुगर सिरप में डिप होने देंगे सीताभोग को। तब तक हम छोटा छोटा बॉल जो कर लिए थे उसको हम फ्राई कर लेंगे। इसे हम बना रहे हैं छोटा सा गुलाब जामुन जो कि सीताभोग में दिया जाता है। अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक हमें कुक कर लेना है, फ्राई कर लेना है। इस टाइम पे आपकी गैस की जो हीट है वो होगा लो हीट पे। बहुत ज़्यादा हीट दे देंगे तो गुलाब जामुन टूट जाएगा। पहले थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स के लिए हमें अनडिस्टर्ब फ्राई करना है, यानी कि हमें स्पैचुला यूज़ नहीं करना है। उसके बाद जब गुलाब जामुन अपना एक स्ट्रॉन्ग टेक्सचर पकड़ लेगा, हम थोड़ा थोड़ा करके स्पैचुला की मदद से घुमा घुमा के हर एक साइड से गोल्डन ब्राउन करके फ्राई कर लेंगे। देखिए, इस टाइम पे सीताभोग जो है वो अच्छी तरीके से शुगर सिरप में डिप हो चुका है। हमने उस निकाल लिया है एक बोल में। इधर गुलाब जामुन भी हमारा फ्राई हो चुका है। अभी हम गुलाब जामुन को ट्रांसफ़र करेंगे जो रेस्ट शुगर शुगर सिरप बच गया था उसके ऊपर। अब शुगर सिरप में हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। गुलाब जामुन अच्छे से नरम होके फूल के नरम हो जाएगा और एक अपना कलर पकड़ लेगा। देखिए, एकदम परफेक्टली रेडी हो गया है गुलाब जामुन। अभी हम निकाल के डाल देंगे सीताभोग के ऊपर। बन गया है आज का मेरा रेसिपी। आशा करती हूँ आप लोगों को पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कनेक्टेड रहिए, देखते रहिए मेरे चैनल को। तो आज चलती हूँ, कल फिर से मुलाकात होगी। Bye bye.